हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब ठीक होंगे। मैं हूं पुष्पा और आप देख रहे हैं PK_swadist_vyanjan। चलिए फ्रेंड्स, तो आज हम बताने जा रहे हैं कि घर का बचा हुआ मलाई से घी कैसे निकालते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, हमने बचा हुआ आठ या दस दिन का ये मलाई है। जब भी आप घी निकालें तो मलाई जब घी निकालने के लिए रखते हैं तो फ्रीज़र में रखिए। मलाई को क्या हो होगा कि फ्रीज़र में रखने से बहुत ही अच्छे तरीके से मक्खन निकलता है, तो आप फ्रीज़र में रखें। और देखिए मक्खन निकलने निकालने से पहले दो घंटे के लिए फ्रीज़र से निकाल के रख दें और देखिए ऐसे करके फेंट लें। मात्र दो मिनट में ही आपका मलाई से मक्खन निकल जाएगा। देखिए कितना जल्दी मेल्ट हो रहा है, बहुत जल्दी मेल्ट होता है। देखिए गुठली था, हल्का हल्का था, ज़्यादा नहीं था, एकदम से मिक्स हो गया है। देखिए बहुत ही दो मिनट ही मात्र मुझे लगा था ऐसे फेंटने में। आ, बिल्कुल इसका प्रॉपर तरीके से मलाई से जो है मक्खन निकल गया। तो देखिए देखिए कितना जल्दी ये इसमें लग जा रहा है। और इसमें ना मिक्सी का ज़रूरत है ना मशीन का। और बहुत सा ऐसा होता है कि मथनी से लेके पानी लेके एक एक डेढ़ दो घंटा कर रहे हैं तब जाके निकलता है। तो इस अगर ऐसा आइडिया अपनाएँगे तो बहुत ही जल्दी इजली तरीके से दो मिनट में आपको मलाई से मक्खन निकल के रेडी हो जाएगा। देखिए एकदम से हो गया ना प्रॉपर तरीके से। तो इसमें बस थोड़ा और कुछ सेकंड के लिए इसको फेंटेंगे। तो बहुत से लोगों को कहना है कि हम तो मिक्सी चलाते हैं, लाइट नहीं रहती है, मिक्सी में चलाना पड़ता है तो प्रॉब्लम होता है। देखिए पानी हाथ में बिल्कुल लग गया ना, थोड़ा बहुत इसका जो पानी है इसमें, और मक्खन बिल्कुल अलग हो गया। तो ये प्रोसेस है निकालने का। तो देखिए बिल्कुल ही तैयार है मलाई से मक्खन। तो अब इसमें थोड़ा सा हम ठंडा फ्रिज का पानी डालेंगे हल्का, और प्रॉपर तरीके से अच्छा से ये गोला बन जाए। और देखिए थोड़ा देर के लिए ऐसे चलाएँगे। तो इसमें कोई झंझट नहीं है, नहीं तो आपको ज़्यादा प्रॉब्लम होगा निकालने में, नहीं तो आपको लाइट की ज़रूरत है, मिक्सी चलाने की ज़रूरत है। बस ये ट्रिक्स अपनाइए और बहुत ही अच्छे से मलाई से मक्खन निकाल लीजिए। देखिए गोला बना लेंगे ऐसे गोल गोल कर करके। देखिए कितना जल्दी ऐसे पानी एकदम निचोड़ कर अंदर ऐसे नीचे गिर जा रहा है और मलाई बिल्कुल ही जैसे एकदम मेल्ट हो गया ना, तो इसमें मक्खन देखिए कितना अच्छा बनकर गोला तैयार हो रहा है। और बाहर से आप मक्खन जब लेते हैं जो भी है, पता नहीं क्या मिलावट है नहीं है, और बाहर का घी में भी कोई लेने से विश्वास भरोसा नहीं होता है कि उसमें पता नहीं क्या डाल के निकालते हैं। तो मैं जब भी घर का ही यूज करती हूँ, जब भी यूज करती हूँ तो घर का ही घी और जो भी होता है मक्खन, क्योंकि मलाई दूध फ्रिज में रखने से मलाई पड़ ही जाते हैं और उसको निकाल लीजिए और फ्रीजर में रख के आप इस तरीके से बहुत ही अच्छे तरीके से आप घर के लिए शुद्ध घी बनाकर तैयार करेंगे और अपने बच्चे को हेल्दी खाना में इसे दीजिए, बहुत ही अच्छा होता है। देखिए, बिल्कुल ही निकल गया ना। और इस दूध को अब हम यूज करेंगे, या तो आप इसे दही जमा लीजिए जामन डालकर, या फिर इसे पनीर बना लीजिए, या फिर इस दूध को कुछ भी यूज कीजिए। हाँ, बस ज़्यादा दिन का दूध नहीं होना चाहिए, आठ से दस दिन के अंदर फ्रीज़र में कोई दिक्कत नहीं होती है, कोई परेशानी नहीं होती है। अब देखिए यहाँ पे हम एक कढ़ाई बैठाए हैं और इसमें जो मक्खन निकाले हैं उसको हम इसमें डाल के और घी निकाल लेंगे। तो बहुत ही ईजी तरीका है ना फ्रेंड्स घी निकालने के लिए। तो देखिए, और उस जो दूध बचा हुआ है ना उससे भी हम कुछ न कुछ हम बनाएंगे ही। देखिए इसमें 500 ग्राम से मुझे लगता है ऐसा कि ज़्यादा ही घी निकल जाएगा। देखिए घर का मक्खन और घी का कुछ अलग ही बात होता है। देखिए कितना जल्दी पिघलने लगा, बहुत ही जल्दी हो जाता है। इस तरह से हम ऐसे कर लेंगे। इसका घर का जो घी ऐसे बनाएंगे ना बहुत ही अच्छा इसका महक आता है। और देखिए ये जब गर्म होता है ना तो एकदम से ऐसे होके ऊपर की तरफ खौलने लगता है। मात्र 10 से 15 मिनट में ये बन के तैयार हो जाएगा। मुश्किल से 10 या 15 मिनट ही लगते हैं घी बनने में। देखिए कितना जल्दी ये हो रहा है। देखिए किस तरह से ऐसे उबलने लगा है ये। और एक बात का ध्यान देना है कि आपको मीडियम फ्लेम पे ही ये करना है। ज़्यादा हाई रखेंगे तो ये क्या होगा, एकाएक फेंकता है, ऊपर की ओर फेंक के बाहर निकल सकता है। ये तो थोड़ा सा है, अगर ज़्यादा आपका रहेगा तो बहुत जल्दी निकलता है। तो इस बात का ध्यान रखना है कि जब भी आप गैस पे रखे हैं घी तो आप मीडियम में ही, फ्लेम में ही घी को गर्म करें, नहीं तो हाई रखना है, नहीं तो लो रखना है। अब देखिए ये बिल्कुल ही बन गया था। और इस तरीके से अगर आप घी गरम करेंगे ना तो बहुत दिन तक, साल दो साल छः महीना साल भर जितना चलता है घी ख़राब नहीं होता है। क्योंकि ज़्यादा कम करिएगा इसको, जो ये ब्राउन पार्ट देख रहे हैं ना, अगर ये येलो टाइप में रहेगा ना तो घी जल्दी ख़राब होता है। और ये थोड़ा ब्राउन ब्राउन रहेगा ना तो घी घी क्या होता है, थोड़ा सा उसमें सोंधापन आ जाता है। तो घी बहुत ही ज़्यादा दिन तक चलता है। आप इसे स्टोर करके रख सकते हैं काफ़ी दिनों के लिए, ये ख़राब नहीं होता है, चाहे बरसात हो या ठंडी हो या गर्मी हो। तो इस तरीके से आप घी अगर गर्म करेंगे ना तो बहुत दिन तक चलेगा। और देखिए ये 500 ग्राम से थोड़ा ज़्यादा ही घी निकला है।
और कभी भी घी रखें तो कांच के बर्तन में ही रखें। कांच के बर्तन में घी रखेंगे तो बहुत ही अच्छा रहता है। देखिए वो जो दूध बचा था ना, जिससे हम मक्खन निकाले थे, उससे देखिए हम ये पनीर बना रहे हैं। वो दूध को हम फेंकेंगे नहीं। हाँ, कब फेंकेंगे? जब वो ज़्यादा दिन का होगा तब। ये आ, कम दिन का था, इसीलिए इसे मैं पनीर बना रही हूँ। देखिए इसमें हमने वो डाला है फाड़ने के लिए और इसे हम साइट्रिक एसिड से फाड़ लिए हैं दूध को। देखिए थोड़ा सा जब भी डालें आप हाई जो फ्लेम रहता है ना, उस पर आपको दूध को नहीं फाड़ना है। थोड़ा थोड़ा धीरे धीरे करके आप करेंगे, डालेंगे, अपने आप फट जाएगा। देखिए दूध खोल गया। अब इसको हम ऐसे करके डाल देंगे और बहुत ही अच्छा पनीर भी बन जाएगा। तो है ना मज़े की बात कि ए, आप मलाई से मक्खन भी निकल गया और बचा हुआ दूध को पनीर भी निकल गया। और आप उस पनीर से आप पनीर सब्जी बना सकते हैं, पनीर पराठे बनाइए, पनीर भुर्जी बनाइए या फिर पनीर के कोई भी सब्जी बनाइए, आप रसगुल्ला बनाइए, रसमलाई बनाइए, कोई भी आप रेसिपी बना सकते हैं, बहुत ही टेस्टी होगा। और देखिए कितना अच्छा पनीर फट गया है ना। आप बहुत ही अच्छा यूज कर सकते हैं घर में और इसे आप दही भी जमा सकते हैं। तो इसका दही बहुत ही जल्द जम जाता है। देखिए बिल्कुल ही अच्छा दूध फट गया है। अब इसको हम छान लेंगे पानी को। देखिए ढाई सौ से ऊपर ही पनीर बनकर रेडी है। देखिए बिल्कुल, मैं तो इससे रसगुल्ला बनाऊंगी, आप चाहे जो भी बना सकते हैं। देखिए तो ये रसगुल्ला बनाइए, कुछ भी आप बना सकते हैं। बहुत ही अच्छा देखिए इसका किस तरह से है, बिल्कुल ही ताज़ा है और घर का है पनीर तो बहुत ही शुद्ध है।
अगर मेरा वीडियो अच्छा लगता है, हेल्पफुल यूजफुल लगता है तो please please friends like share and subscribe कर दीजिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए friends. Take care, bye bye.